गुड मॉर्निंग बच्चों, आइए स्टार्ट करते हैं क्लास को अपन। और लास्ट क्लास में हमने एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया था हमारा second proviso, second proviso of section 48 indexation वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया था। अब हम पढ़ने जा रहे हैं इसके अंदर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकलेगा। जब आप एसेट्स को परचेज करते हैं तो उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकलेगा। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले लिखना स्टार्ट करो, एक नोट बना लेना सेकंड प्रोविजो के नीचे, नोट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो इसमें दो बातें चेक करेंगे हम। If assets acquire after 1/4/2001, तो actual cost of assets, actual cost of assets is cost of acquisition, और if assets acquire before 1/4/2001, ये ना एक्वायर ऑन और आफ्टर, ऑन और आफ्टर लिखो, तो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे आएगी बिफोर वाले केस के अंदर, बिफोर वाले केस के अंदर कैसे आएगी बच्चों? एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एसेट्स और lower of SDV as on 1/4/2001, FMV as on 1/4/2001, इन दोनों में जो लोअर होगा आप इधर लोगे आप, और अब इन दोनों में जो हायर होगा मतलब इन दोनों में जो हायर होगा, इसमें और इसमें, वो क्या बनेगा आपका? वो बनेगा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। और इन दोनों में जो लोअर होगा, S D V as on one four two thousand one और F M V as on one four two thousand one, वो क्या होगा? वो यहाँ पर चला जाएगा। बात आपको समझ में आ रही है क्या कहना चाह रहा हूं मैं? कि अगर एसेट्स आपने एक्वायर किया है एक चार दो हजार एक से पहले तो कॉस्ट कितनी लेंगे? तो हमारा income tax कहता है कि साहब इसके लिए बहुत ही आसान सा हम आपको फॉर्मूला बताते हैं कि जो भी आपकी कॉस्ट है उसको कंपेयर किससे कर लीजिए आप, एक चार दो हजार एक की एफ एम बी और एस डी वी, इन दोनों में जो कम होगा उसको किससे कंपेयर करोगे आप? कॉस्ट के साथ। इन दोनों में जो हायर होगा वो क्या बन जाएगा आपका? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लिखो बेटा, ऐसे तो ये पल्ले पड़ेगा नहीं, तो इसलिए हमें इसको एग्जाम्पल से इसको समझना ही पड़ेगा। तो आओ बच्चों इसका एग्जाम्पल लिखते हैं अपन। लिखो एग्जाम्पल, ये है आपकी date of acquisition, date of acquisition. ये आपका actual cost, F M B one four two thousand one, S D V one four two thousand one, और ये बनेगी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। चलो भाई यहाँ पर मैं सीरियल नंबर भी लिख देता हूँ तो पूरा क्वेश्चन ही बन जाएगा साहब ये तो। ये आपका सीरियल नंबर, सबसे पहला सीरियल नंबर आपका है, सबसे पहला ऊपर का शो कर देते हैं बेटा, रुको एक मिनट टीशा, एक मिनट रुकिए। चलो स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, यहाँ से स्टार्ट किया क्लास मैंने आज, यहीं से स्टार्ट किया है नोट के साथ। अब इस पे क्वेश्चन लिखेंगे अपन एक और।
ठीक है, चलिए। लो भाई, पूरा क्वेश्चन बना दिया मैंने। फिर डेट ऑफ एक्विजिशन आपकी एक आठ दो हजार दस, एक्चुअल कॉस्ट आपकी पंद्रह लाख, एफ एम बी आपकी है दस लाख, एस डी वी आपकी है बारह लाख। एक आठ दो हजार, ये है पंद्रह लाख, ये है सत्रह लाख, ये है सोलह लाख। तीसरा पॉइंट है हमारा एक नाइनटीन नाइन्टी एट, बारह, तेरह और दस। आपको बताना है कि कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना होगा। आओ बच्चों, सबसे पहले केस में सबसे पहले ये चेक कीजिए कि आपने एसेट्स को एक्वायर कब किया। एक आठ दो हज़ार दस को, एक आठ दो हज़ार दस को आपने एक्वायर किया है। इसका मतलब ये आप पहले वाले केस में आओगे, if assets acquire on और आफ्टर एक चार दो हज़ार दस, तो जो एक्चुअल कॉस्ट होगा वही क्या बन जाएगा, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो इसका मतलब इस केस में जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगा वो क्या होगा, इसकी एक्चुअल कॉस्ट, यही क्या बन जाएगा डायरेक्ट आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो आएगा पंद्रह लाख। बताओ बच्चों, ये बात आपको समझ में आई, मैंने क्या बताया आपको? हाँ जी, समझ में आई आपको ये बात? जल्दी बताइए बच्चों। चलो दूसरा देखते हैं हम। एक आठ दो हजार को आपने ये एसेट्स परचेज किया है, इसका मतलब ये एसेट्स आपने कब परचेज किया, बिफोर, बिफोर एक चार दो हजार एक। इसका मतलब एक चार दो हजार एक से पहले परचेज किया, तभी तो एक आठ दो हजार एक है बच्चों, दो हजार है यहाँ पर, ठीक है। हाँ सर ठीक है। अब क्या फॉर्मूला लगेगा? फॉर्मूला ये है कि साहब आपकी एक्चुअल कॉस्ट को कंपेयर किससे करोगे आप, एक्चुअल कॉस्ट को कंपेयर करोगे आप लोअर ऑफ इन दोनों का लोअर, फिर इन दोनों का हायर। कैसे सर? इन दोनों का लोअर फिर इन दोनों का हायर, वो क्या बनेगा आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें अगर हम इसको यहाँ से देखें तो इन दोनों का लोअर कौन सा है, इन दोनों का लोअर है साहब ये वाला। और अब क्या करेंगे हम, अब हम क्या करेंगे, इसको और इसको कंपेयर करेंगे वापस, इसको कंपेयर करेंगे किसके साथ में, इसके साथ। इन दोनों में हायर कौन सा बच्चों, तो इन दोनों में जो हायर होगा 16 लाख, ये क्या बन जाएगा आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। बताओ, बड़ी पल्ले ये बात। चलो फिर करके देख लेते हैं। इन दोनों में मतलब इसमें और इसमें बताओ बच्चों लोअर कौन सा है दोनों में से, ये लोअर है। फिर अब इसमें और इस 10 लाख में बताइए बच्चों हायर कौन सा है, तो ये 12 लाख क्या बन जाएगा आपके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। जल्दी से रिप्लाई करो, क्या आपको ये बात समझ में आई बच्चों? क्या ये पूरा क्वेश्चन समझ में आ गया आपको, मैंने कैसे बनाया ये? तो बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। अगर एक चार दो हज़ार एक के बाद एसेट्स परचेज किया है तो उस केस के अंदर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ही कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो जाएगा। एक्चुअल कॉस्ट क्या बना, यदि आपने उससे पहले परचेज किया है, एक चार दो हज़ार से पहले परचेज किया है, तो उस केस में क्या होगा कि कंपेयर करना पड़ेगा स्टेप नंबर वन के अंदर आपको। स्टेप नंबर वन क्या होगा, एस डी वी और F M V whichever is lower, फिर जो लोअर होगा उससे कंपेयर किससे करोगे आप, एक्चुअल कॉस्ट के साथ में, और जो ज़्यादा होगा वो क्या बन जाएगा, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मान लिया जाएगा। वैसे बता दूं आपको मैं, ये जो अभी हम देख रहे हैं ये वाली, ये जो कहानी है ये वाली, ये फाइनेंस एक्ट 2020 का अमेंडमेंट है, ठीक है ना। तो ये जब अमेंडमेंट आते हैं ना बेटा, तो थोड़े से इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम में आ सकते हैं, तो ये थोड़ा सा आप फोकस करके रखना है इसको। चलिए भाई, तो ये था हमारा सेकंड प्रोविजो। फिर से याद करवा दूं सेकंड प्रोविजो आपको, इंडेक्सेशन है। अगर आपकी कोई कैपिटल एसेट्स होगी तो आपको इसे इंडेक्स करना कंपलसरी हो जाएगा। इंडेक्स कैसे किया जाएगा, cost of acquisition multiply C I I transfer वाला divide by C I I first year in which assets was held by the assessee और for the year 2001 two whichever is later. कुल मिला के सिंपल बात क्या कह रहे हैं, ये इतनी सी बात बोल रहे हैं आपको कि अगर एसेट्स आपने एक चार दो हज़ार एक से पहले परचेज किया है तो हमेशा उसका जो इंडेक्स होगा वो 100 माना जाएगा, ठीक है। एक चार दो हज़ार एक के बाद परचेज किया तो जो भी इंडेक्स होगा वो आप ले लोगे। क्यों सर? क्योंकि एक चार दो हज़ार एक से पहले का इंडेक्स हमारे पास है ही नहीं, तो अब है नहीं तो क्या मानेंगे, 100 मान लेंगे। इंप्रूवमेंट को भी सेम देखोगे आप, जिस साल आपने एसेट्स को बेचा उस साल का इंडेक्स ऊपर आ जाएगा और नीचे जिस साल आपने इंप्रूवमेंट करवाया उस साल का इंडेक्स नीचे आएगा। पर याद रखना बच्चों, अगर एक चार दो हज़ार एक के पहले की कोई इंप्रूवमेंट है तो सब क्या करना है, उसको इग्नोर करना है आपको, ठीक है। ये नोट भी लिखवा देता हूँ ताकि भूलो ना आप, लिख लो, एक नोट लिख लो इसमें।
एक नोट और लिखो, cost of improvement done before एक चार दो हजार एक शुड बी इग्नोर। इसे क्या करना है आपको, इग्नोर करके चलना है। ठीक है बच्चों, तो ये था आपका सेकंड प्रोविजो, मतलब एक चार दो हजार एक से पहले का कोई भी इंप्रूवमेंट होगा उसे इग्नोर कर देना, उसको देखने की जरूरत भी नहीं है, इग्नोर करके चलना। अब इस पर एक मास्टर क्वेश्चन बनाएँगे अपन, अभी नहीं बाद में आगे, पर फिलहाल एक तो मैंने क्वेश्चन बना के दे दिया था आपको, एक क्वेश्चन मास्टर क्वेश्चन बनाएँगे हम, पर उससे पहले हम थर्ड प्रोविजो लिखेंगे पहले। तो फर्स्ट प्रोविजो हमारा नॉन रेजिडेंट वाला था, सेकंड प्रोविजो हमारा इंडेक्सेशन का था, अब हम पढ़ रहे हैं थर्ड प्रोविजो। सेक्शन 48 का थर्ड प्रोविजो हम पढ़ने जा रहे हैं। ये बोलता है no indexation in case of debenture oblique bond. Debenture और बॉन्ड के केस में कभी इंडेक्सेशन नहीं होगा, और एक्सेप्ट, बट एक्सेप्ट किसको छोड़ते हुए, capital indexed, capital indexation bond and sovereign gold bond. मतलब क्या हो बच्चों, मतलब समझिए, मतलब समझिए, काम की बात तो मतलब ही है। मतलब ये हो गया कि साहब एक तो ये कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड जो है और एक सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जो है, इन दोनों पर, इन दोनों पर क्या होगा, इंडेक्सेशन हो जाएगा। ठीक है, इनके अलावा जितने भी डिबेंचर, जितने भी बॉन्ड है उन पर कोई भी इंडेक्सेशन नहीं होगा। इनके अलावा जितने भी डिबेंचर्स, सॉरी, अ, जितने भी डिबेंचर्स, जितने भी बॉन्ड है उन पर इंडेक्सेशन नहीं होगा। केवल किन पर होगा, कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड और सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड, इन पर हमेशा इंडेक्सेशन होगा। ठीक है, इन पर हमेशा क्या होगा, इंडेक्सेशन होगा। बहुत ही सिंपल सा मैंने आपको बताया इसमें, ये आपका थर्ड प्रोविजो था। अब हम एक क्वेश्चन लिखेंगे सेकंड प्रोविजो के ऊपर। एक क्वेश्चन लिखिए बच्चों सेकंड प्रोविजो के ऊपर, ताकि आप ये क्वेश्चन समझ पाए पूरे अच्छी तरह। मैं इसको एक पिक्चर फॉर्मेट में लिखूँगा ना, आपको भी वैसे ही लिखना है इसको पिक्चर फॉर्मेट के अंदर। थोड़ा सा मैं इसका इंक कम कर लूँ, ठीक है। देखो एग्जाम्पल आपको ऐसे लिखना है जैसे मैं लिख रहा हूँ कि साहब ये एक मकान था मिस्टर ए का, इस मकान को मिस्टर ए ने परचेज किया, डेट ऑफ एक्विजिशन 7 जुलाई 1996, 1996 में इस मकान को मिस्टर ए ने परचेज किया और इनकी कॉस्ट, मतलब एक्चुअल कॉस्ट की बात कर रहा हूँ बच्चों में, परचेज कितने में किया था इसे, अ, 7 लाख रुपए में परचेज किया, 7 लाख में क्या किया है, परचेज किया।
ठीक है, समय बीता और इन्होंने इसके ऊपर एक मकान और बनाया, एक फ्लोर और बना दिया। ये जो फ्लोर बना है ये बना है 1 जनवरी 2000 को। इस फ्लोर को आप क्या बोलते हैं? कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। भाई जो बनता ना उसे बोलते हैं हम कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। और कितना करवाया आपने कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट? ये खर्चा हुआ है बच्चों आपका 2 लाख रुपए का। मतलब एक मकान जो मैंने परचेज किया 7/7/1996 में, 1 जनवरी 2000 को मैंने इस पे कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट करवाया और 2 लाख रुपए इस पे खर्च कर दिए। समय बीता और मैंने इसके ऊपर एक और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट करवाया। इस बार मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूं ताकि याद रहे आपको, ये अगले वाला है। ये मैंने 1/8/2016 को करवाया cost of improvement, cost of improvement. ठीक है, इस बार जो खर्चा हुआ है कॉस्ट इंप्रूवमेंट का वो हुआ है 4 लाख रुपए का। ठीक है भाई साहब, अब क्या किया, मुझे पैसे की जरूरत पड़ी और मैंने इस मकान को, इस पूरे मकान को सोल्ड कर दिया। 1/8/2020 को मैंने इस मकान को बेचा है मिस्टर बी को। मिस्टर बी को मकान बेच दिया और जो सेल प्राइस था वो था बच्चा, सेल प्राइस था वो था इस मकान का 40 लाख रुपए का। भाई पूरा मकान मैंने 40 लाख में इसको बेच दिया। ठीक है, अब क्योंकि ये मकान मैंने एक सात दो नाइन्टी सिक्स में, मतलब एक एक दो हजार, एक चार दो हजार एक से पहले परचेज कर रखा है, इसलिए इस मकान का, इस मकान का एफएमबी कितना कितना है, तो वन फोर टू थाउजेंड वन में मकान का जो एफएमबी है वो है 10 लाख और एसडीवी है मकान का 12 लाख। कैलकुलेट करना आपको, कैलकुलेट कैपिटल गेन टैक्स। जल्दी से इस क्वेश्चन को नोट करो बेटा, और इस क्वेश्चन में अब तक जितना मैंने पढ़ाया है उन सबको मैंने कवर कर लिया है। अभी तक जो जो बातें मैंने आपको पढ़ाई है उन सब बातों को मैंने यहाँ पर कवर किया है, तो पहले इसको आप नोट कर लीजिए।
नोट कर लिया हो तो मुझे मैसेज कर दो बच्चों। चलिए कर लिया होगा आपने। तो अब मैं इसका सॉल्यूशन कर रहा हूं। अब आप सिर्फ देखेंगे बेटा, इतनी जगह में होगा नहीं है तो मैं यहां करता हूं इसका solution. Computation of capital gain, capital gain की कंप्यूटेशन सबसे पहले होता है इसमें फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। पर उससे पहले बताओ बेटा, ये लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है? बताओ एसेट लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है? मेरे पास ये एसेट आई कब थी? ये आई थी मेरे पास सात सात छियानवे को, और मैंने बेचा कब इसको? एक आठ दो हज़ार बीस को। इसका मतलब ये एसेट चौबीस महीने से ऊपर मेरे पास थी। एसेट्स मेरा मकान है, इसलिए क्या होगा इस पर क्या आएगा? कैपिटल गेन आएगा। और कौन सा आएगा? लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आएगा। तो ये क्या है आपकी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स है, ठीक है ना। तो नॉलेज के लिए, याद रखने के लिए लिख लो साइड में लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स। और आपको याद है बच्चों, अगर कोई assets long term capital assets होती है तो इस पर इंडेक्सेशन होता है, याद है ना बच्चों आपको, उस पर क्या होगा? इंडेक्सेशन। तो पहले तो ये बताओ बेचा कितने में आपने, इसको हम क्या बोलते हैं? Full value of consideration, full value of consideration. हाँ जी साहब, कितने में बिका है ये? ये बिका है सर चालीस लाख में। इसमें स्लैश कर देंगे हम ट्रांसफर एक्सपेंस, ट्रांसफर के जो भी एक्सपेंस है वो लेस हो जाएंगे इसमें से। मैंने दे नहीं रखे तो मैं स्लाइस मत करो। ये क्या बनेगा आपका नेट कंसिडरेशन, जो कितना होगा चालीस लाख ही रहेगा। अब इसमें से माइनस करेंगे हम इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन।
बताओ बच्चों, सबसे पहले हम याद करते हैं हमारे पुराने रूल्स को। रूल के हिसाब से क्या था, अगर आपने कोई एसेट्स को एक्वायर किया है, कब एक्वायर किया बेटा, एक चार दो हजार एक से पहले, तो उसका बेस इंडेक्स क्या होगा, हंड्रेड होगा। दूसरी बात थी उसकी कॉस्ट कितनी आएगी बच्चों, तो कॉस्ट क्या आएगी, अगर एसेट्स आपका एक चार दो हज़ार एक से पहले का है तो उसकी कॉस्ट कितनी आएगी, कॉस्ट एक्चुअल कॉस्ट और लोअर ऑफ एसडीवी और एफएमवी which ever is higher. ठीक है बच्चों, तो मुझे बताओ ये एसेट्स क्या आपका एक चार दो हज़ार एक से पहले का था क्या? यस सर, पहले का था। तो इसका मतलब क्या हो गया, अब आपको इसकी कॉस्ट निकालनी है। तो वर्किंग नोट में यहाँ पर मैं इसकी कॉस्ट निकाल रहा हूँ, वर्किंग नोट में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो बताओ बच्चों, ये जो आपने एसेट्स एक्वायर कब किया है, एसेट्स एक्वायर लिखना है, एक्वायर नहीं, assets acquire before one four two thousand one. तो अब कॉस्ट कैसे निकलेगी, पहले लगाओ step number one, F M V as on one four two thousand one और stamp duty value S D V as on one four two thousand one. बताओ बच्चों इसकी एफ एम वी कितनी है as on one four two thousand one, तो एफ एम वी है बच्चों इसकी दस लाख रुपए की, और एस डी वी कितनी है, ट्वेल्व लाख है। तो इन दोनों में लोअर कौन सा, लोअर हो गया टेन लाख। ठीक है, फिर आएगा step number two. Step number two क्या बताएगा, एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एसेट्स। बताओ बच्चों एक्चुअल, एक्चुअल कॉस्ट कितनी है, ये देखो ये मेरे साथ साथ ये उसकी एक्चुअल कॉस्ट जो कितनी है, सात लाख रुपए की। तो एक्चुअल कॉस्ट कितनी है बच्चों, सात लाख। अब इन दोनों में क्या देखना है हमें, हायर देखना है। हायर कितना हो गया, दस लाख। तो इसका मतलब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, अगर किसी को ये बात पल्ले नहीं पड़ी तो मुझसे पूछ सकता है बच्चों।
हाँ जी, जितने बच्चे मुझे सुन रहे हैं, देख पा रहे हैं, मुझे जल्दी बताओ क्या आपको ये बात समझ में आई दस लाख कैसे निकला? क्योंकि मैंने पूरा एग्जाम्पल करवाया बेटा इसके ऊपर ऊपर, ये देखो पूरा एग्जाम्पल करवाया मैंने, तो मैंने पूरा एग्जाम्पल करवाया कैसे आएगा ये। तो बताओ बच्चों यहाँ पर कितना आएगा, रेड पेन से लिखना है मुझे। तो ये कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो गया आपका, पहले फॉर्मूला लिख देता हूँ ना, cost of acquisition multiply C I I, कौन सा सेल वाला, ईयर ऑफ ट्रांसफर का, और यहाँ पर सी आई कौन सा आएगा, one four two thousand one का ही तो आएगा। मैंने क्या बताया था आपको कि अगर आपने एसेट्स एक चार दो हज़ार एक से पहले परचेज की है तो सी आई हमेशा कौन सा होगा, one four two thousand one मतलब हंड्रेड होगा। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना इसका दस लाख हो गया, मल्टीप्लाई सी आई आई और ईयर ऑफ ट्रांसफर कितना बच्चों, C I I year of transfer का कितना है थ्री जीरो वन, मैंने याद करवाया था आपको, और सी आई आई करंट का कितना होता है हंड्रेड। तो जल्दी से बताइए मल्टीप्लाई करके कितना आएगा ये, दस lakh multiply three zero one divided by hundred, ये हो गया तीस लाख दस हज़ार, थर्टी लाख टेन थाउजेंड। ठीक है बच्चों, हाँ सर ये बात तो हमें समझ में आ गई, आगे भी समझ में आएगा बेटा। अब आएगा कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। बताओ बच्चों कैसे निकालोगे कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। मैंने एक नोट लिखवाया था आपको कि कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट, देखो पहले देखो क्वेश्चन में दो बार कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट हुआ है, एक बार तो हुआ है एक चार दो हजार को, एक बार हुआ है एक आठ दो हजार सोलह को। और मैंने क्या बोला आपको कि सर अगर कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट आपका कौन सा वाला है बिफोर एक चार दो हजार एक, उसे क्या कर देना, इग्नोर कर देना। तो इसका मतलब कि ये जो पहले वाला कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट है ये वाला, इसे हमें क्या करना है, इग्नोर करना है, इसको देखना भी नहीं है। क्यों नहीं देखना, क्योंकि इसकी वैल्यू कहाँ शामिल होगी होगी इस एफ एम बी में शामिल हो चुकी होगी बेटा। इसकी वैल्यू क्या होती है, इस वैल्यू में शामिल हो चुकी होती है, इसलिए इसे इग्नोर करते हैं। पर बाकी फिलहाल आप किंतु परंतु में मत जाइए, आप तो नॉर्मल याद रखो कि इसमें इसको इग्नोर करके चलना है ताकि गलती ना करो एग्जाम के अंदर आप, ठीक है। तो एक आठ दो हज़ार सोलह वाला हमें देखना है जो कितना है चार लाख का। तो इंप्रूवमेंट कितना करवाया आपने, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट जो आपका था वन वन टू थाउजेंड, इसे क्या करना है इग्नोर।
और दूसरे वाला चार लाख का था, one eight two thousand sixteen को कितना किया आपने, चार लाख। इसको हमें कंसिडर करना है, तो आओ कंसिडर कर लेते हैं फिर। चार लाख मल्टीप्लाई ऊपर कौन सा इंडेक्स आएगा, जिस साल ट्रांसफर किया, और नीचे कौन सा इंडेक्स आएगा बेटा, नीचे इंडेक्स आएगा आपका सिक्सटीन सेवनटीन का इंडेक्स, सिक्सटीन सेवनटीन का इंडेक्स। और जल्दी से मुझे देख के बताओ बच्चों, जितने बच्चे मुझे सुन रहे हैं जल्दी देख के बताएंगे सिक्सटीन सेवनटीन का इंडेक्स कितना होगा। रिया, तिशा, जल्दी बताओ बेटा कितना होगा सिक्सटीन सेवनटीन का इंडेक्स, बुक में देख के बताओ। मैं वेट कर रहा हूं आपके आंसर का। रिया, मोहित, अक्षय, वैभव, जल्दी बताओ बच्चों। अरे यार इतना टाइम लगाते हो तुम लोग। टू सिक्सटी फोर आंसर दिया है तिशा ने, क्या टू सिक्सटी फोर ही है क्या? ये देखो बेटा, ये रहा आपके सामने, और बाकी तो कोई रिप्लाई कर नहीं रहे, सो रहे लगता है बाकी बच्चे। ये आपका सिक्सटीन सेवनटीन का इंडेक्स कितना है, टू सिक्सटी फोर। तो कितना आएगा यहाँ पर, टू सिक्सटी फोर। करो मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा ये, तो ये होगा four five four five six zero six one, six one कर रहा हूँ बेटा मैं इसको, ठीक है। तो ये क्या हो गया बेटा, कैपिटल गेन आ गया आपका। तो चालीस लाख में से ये माइनस करोगे आप तो five lakh thirty three nine three nine, ये आ गया लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन।
ठीक है, इसे हम बोलेंगे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। जल्दी जल्दी बताइए बेटा, क्या आपको ये बात पल्ले पड़ी जो मैंने अभी आपको बताया है? मॉड्यूल खोलिए अपना, नोट कर लिया हो तो आपने। अब हम इलस्ट्रेशन नंबर टू करने जा रहे हैं मॉड्यूल का। जल्दी बेटा मॉड्यूल खोलिए अपना, आप नोट कर लिया तो आपने। देखिए इलस्ट्रेशन नंबर टू क्या बोलता है आपको, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी रजत ने सोल्ड किया पाँच सौ ग्राम गोल्ड, सेल कंसीडरेशन कितना उसका तेरह लाख पचास हजार। तो सबसे पहले बताओ बच्चों, फुल वैल्यू ऑफ कंसीडरेशन कितना हो गया इसका, तेरह लाख पचास हजार। ठीक है, ही वाज एक्वायर, इस गोल्ड को उसने बीस अगस्त दो हजार को एक्वायर किया था चार लाख रुपए में, और मतलब इसका एक्चुअल कॉस्ट कितना आ गया, एक्चुअल कॉस्ट चार लाख का है। और ये बिफोर कब है, बिफोर one four two thousand one से पहले परचेज कर रखा है। एफ एम बी दे रखा है पाँच सौ ग्राम इस गोल्ड की एक अप्रैल दो हज़ार एक को छः साठ, तो तीन लाख साठ हज़ार, सॉरी तीन लाख साठ हज़ार दे रखी है F M B. Find out the capital gain. तो मुझे बताओ दोनों में हायर देखते हैं बेटा, एच डी वी तो दे नहीं रखा है इसका। एच डी वी वैसे बता दूं आपको, एच डी वी आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टीज के लिए होती है, लैंड एंड बिल्डिंग के लिए होती है एचडीवी, गोल्ड के लिए नहीं होती। तो इन दोनों में हायर कौन सा होगा बताओ, हायर कौन सा होगा, चार लाख हो जाएगा। तो इसमें से हम माइनस करेंगे इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन चार lakh multiply three zero one divide by hundred. Three zero one इस साल का इंडेक्स है, ये हंड्रेड कौन सा है, ये बेस इंडेक्स है क्योंकि आपने एसेट्स का परचेज किया है एक चार दो हज़ार एक से पहले। तो अगर आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा बारह लाख चार हज़ार। तो बारह लाख चार हज़ार को आप इसमें से माइनस करेंगे तो कैपिटल गेन आएगा आपका one lakh forty six thousand और ये होगा long term capital gain. Illustration number three देखिए, Mister Anand has purchase a house property as on seventeen eight two thousand two for five lakh. On one five two thousand four he constructed a new floor on the same house two lakh fifty thousand का। और एक दस को उसने क्या किया, एक दस बीस को उसने इस मकान को अठारह लाख में बेच दिया है। ब्रोकरेज ने दो लाख दो परसेंट की पे की है। तो ये तो और भी आसान है बच्चों क्वेश्चन। और भी आसान कैसे है कि sir full value of consideration मकान बेचा कितने में बच्चों, अठारह लाख में। इसमें से ब्रोकरेज कम कर दो आप, ब्रोकरेज कितनी है अठारह लाख का two percent thirty six thousand. तो ये नेट कंसिडरेशन आ गया आपका जो कितना होगा seventeen lakh sixty four thousand. अब इसमें लेस करेंगे हम इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो बताओ बेटा कितने में परचेज किया मकान आपने, पाँच लाख में, और ये मकान आपने एक चार दो हज़ार एक के बाद परचेज किया है, तो यही देखोगे आप पाँच लाख सॉरी दो को, तो five lakh multiply three zero one divided by, बताओ बच्चों ये दो तीन का इंडेक्स कितना है, दो तीन का इंडेक्स देख के बताओ ऊपर, ये रहा साहब दो तीन का इंडेक्स एक सौ पाँच। तो डिवाइड कितने से करेंगे इसको हम, एक सौ पाँच से। तो ये एक सौ पाँच से डिवाइड करोगे तो अमाउंट कितना आएगा आपका चौदह लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस। और इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, क्या इम्प्रूवमेंट एक चार दो हज़ार एक से पहले किया क्या नहीं सर, उसके बाद किए तो लेंगे इम्प्रूवमेंट शामिल होगी। और कितने करवाए आपने इम्प्रूवमेंट, दो लाख पचास हज़ार का। कब करवाया, एक चार को, तो दो लाख पचास हज़ार का इम्प्रूवमेंट है आपका, थ्री जीरो वन ऊपर इंडेक्स आएगा। कब इम्प्रूवमेंट करवाया आपने, ये इम्प्रूवमेंट करवाया आपने चार पाँच में, तो चार पाँच का इंडेक्स कितना ऊपर देखो, चार पाँच इंडेक्स है वन वन थ्री, तो डिवाइड कितने से करोगे आप? वन वन थ्री से। तो मल्टीप्लाई अगर आप करोगे तो ये आएगा बच्चों six six five nine two nine. तो ये आ गया long term capital gain. Loss आ रहा है बेटा ये तो loss three lakh thirty five thousand two sixty three. क्या आपको ये दोनों इलस्ट्रेशन समझ में आए? रिया, अक्षय जैन, मोहित, दोनों समझ में आ गए? देखो बच्चों, अगर आपने मेरे वाला ये क्वेश्चन किया है, है तिशा बेटा, अगर आपने ये क्वेश्चन को समझ लिया, ये वाला क्वेश्चन, तो फिर ये जो क्वेश्चन बुक में दे रखे हैं ये तो बिल्कुल सिंपल वाले हैं, ठीक है ना। अगर आपने ये क्वेश्चन जो मैंने बनाया है इसको आपने ढंग से लिखा है और इसको आपने सोल्व किया है तो बेटा ये जो क्वेश्चन है इसके बाद वाले वो तो क्या है, एकदम इजी इजी है। इंडेक्स नाइन्टी ट्वेंटी का आएगा ना, एक मिनट में देख लेता हूँ बेटा। सर एसडीवी और एफएमवी क्या होता है थोड़ा बता दो बेटा। देखो एसडीवी होता है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू। जब भी कोई प्रॉपर्टी आप परचेज करते हो ना, प्रॉपर्टी मतलब जो अपने मकान, दुकान या कोई जमीन परचेज की है तो उस पर एसडीवी लगता है, स्टैम्प ड्यूटी लगती है। एक पेपर होता है स्टैम्प पेपर, है ना, कहते हैं ना स्टैम्प पेपर पे लिखवा लो मैं कोई गलत काम नहीं करूंगा, तो वो स्टैम्प पेपर होता है, गवर्नमेंट उससे ड्यूटी चार्ज करती है कि आपकी प्रॉपर्टी कीमत पचास लाख है तो आपको पचास लाख रुपए के स्टैम्प पेपर परचेज करने पड़ेंगे। मतलब पचास लाख का स्टैम्प पेपर नहीं होगा, इस प्रॉपर्टी को लिखने के लिए कितने के स्टैम्प पेपर लगेंगे वो लगाने पड़ेंगे ताकि प्रॉपर्टी लीगलाइज हो जाए। परंतु एफएमबी क्या होता है, फेयर मार्केट वैल्यू, कि उस दिन उस प्रॉपर्टी की कीमत कितनी है नॉर्मली, उसे बोलते हैं फेयर मार्केट वैल्यू। अक्षांश, अक्षय कह रहे हैं, सॉरी आकाश जैन बोल रहे हैं कि सोल्ड नाइनटी ट्वेंटी में किया है ना, नाइनटी ट्वेंटी में। अक्षय बेटा, आकाश बेटा कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हो बताओ जल्दी से। थर्ड इलस्ट्रेशन की बात कर रहे हैं तो आइए देख लेते हैं थर्ड में कब बेचा है। देखो मैं फिर पढ़ा देता हूं आपको। इसने बेचा है on first ten twenty, he sold purchase eighty lakh. हाँ बेटा मैं तो बीस इक्कीस से तो बता तो रहा हूं, देख तो लो, अरे एक बार देख तो लो क्या है ये, कब बेचा है आपने।
कब बेचा है आपने? ये रहा एक दस दो हज़ार बीस। तो एक दस का मतलब क्या हो गया, कब से स्टार्ट होगा साल आपका ये? एक चार दो हज़ार बीस को, और एंड कब होगा? इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। तो इनको हम बोलेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, अच्छा इसका पुराना मॉड्यूल है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो इंडेक्स है वो कितना है? थ्री जीरो वन है, ये करंट इंडेक्स है। ठीक है बच्चों, आए समझ में आपको ये? चलिए चलो आज के लिए क्लास को यहीं रखते हैं, इसके बाद में नया कंसेप्ट है जो हम कल करेंगे। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, बाय।